हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel EDU TERRA पर। आज हम आप सबके लिए लेकर आए हैं solutions of exercise 2.1 part 1 of linear equations in one variable. तो अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं या वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे YouTube channel EDU TERRA को सब्सक्राइब करिए। So let's start to learn something new. EDU TERRA, mission of success.
Linear equations in one variable chapter 2। So students, यहाँ पर हम लोग समझेंगे एक्सप्रेशंस क्या होते हैं, इक्वेशंस क्या होती है, LINEAR EQUATIONS क्या होती है, वेरिएबल्स के बारे में बात करेंगे, उनके इन सभी के एग्जाम्पल्स को हम जानने की कोशिश करेंगे, समझेंगे। उसके बाद हम चलेंगे EXERCISE 2.1 पर। 2.1 एक्सरसाइज के मैंने 6 क्वेश्चंस को यहाँ पर सॉल्व किया है और ये हमारा है पार्ट 1। इसके अगले पार्ट में हम आपको बताएंगे जो इसके बचे हुए क्वेश्चंस हैं। तो आइए सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं Algebraic expressions. तो ये आ गया हमारा पहला टॉपिक Algebraic expressions. यहाँ पर हम लोग सबसे पहले कुछ एग्जाम्पल्स को देखेंगे और उसके बाद समझने की कोशिश करेंगे। तो ये देखिए मैं कुछ एग्जाम्पल्स लिख रहा हूँ। X plus y comma, दूसरा एग्जाम्पल लिख रहा हूँ two x minus one comma, इसके बाद एक और मैं आपको एग्जाम्पल लिख कर दिखा रहा हूँ। सो स्टूडेंट्स, आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, वेरिएबल्स का मतलब होता है ये एक्स वाई जेड जो अल्फ़ाबेट्स यूज़ हो रहे हैं ये हमारे वेरिएबल्स होते हैं जिनकी वैल्यू कभी भी फिक्स नहीं होती है, क्वेश्चन टू क्वेश्चन चेंज होती जाती है। तो देखिए मैंने यहाँ पर एक और एग्जांपल लिख दिया, two y plus z minus one comma x plus y minus z minus one. All these are the examples of algebraic expressions. यानी कि वेरिएबल्स के साथ अगर हम mathematical operations plus and minus का यूज़ करके कोई एक्सप्रेशंस बना दें तो वो Algebraic expressions कहे जाते हैं। देखिए लिखा भी जा रहा है, all the above are examples of algebraic expressions. अब यहाँ पर देखिए हमें पढ़ना है वन variable, लेकिन Algebraic expression में मोर देन वन variable हो सकते हैं, इसलिए इनको ऐसा लिया गया है। बट आगे हम लोग केवल वन variable वाले एक्सप्रेशन या फिर इक्वेशंस की बात करेंगे। तो मुझे उम्मीद है आपको Algebraic expression का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। अब हम लोग बात करेंगे Equation.
देखिए Equation कहीं ना कहीं ये इक्वलिटी से कुछ मिलता जुलता है, तो आइए हम बताते हैं आपको। इन एनी एक्सप्रेशन, एक्सप्रेशन का मतलब है कि Algebraic expression से, in any expression if sign of equality, जो हमारा इक्वल टू का साइन होता है, जो हम लोग हॉरिजॉन्टल में दो लाइंस छोटी छोटी ड्रॉ करते हैं, that is known as sign of equality in maths. ये देखिए मैंने ब्रैकेट में ड्रॉ भी करके लिख कर भी बताया है। Sign of equality is present, आप अपनी लैंग्वेज में कुछ भी बोल सकते हैं, is present, then it will be called as a equation, as an equation, then it will be called an equation. तो यानी Equation क्या होती है, अगर कोई Algebraic expression है उसमें अगर आपको इक्वल टू का साइन दिखाई दे जाता है, इक्वल टू का निशान दिखाई दे जाता है, तब वो हमारा Equation बन जाता है। Equation में दो चीज़ें होती हैं, एक तो लेफ्ट हैंड साइड होती है और एक राइट हैंड साइड होती है। यानी जो लेफ्ट हैंड की तरफ लिखी होती है वो एल एच एस बोली जाती है और जो राइट हैंड की तरफ लिखी होती है वो आर एच एस बोली जाती है, राइट हैंड साइड। देखिए आपको यहाँ पर मैंने एग्जांपल्स भी दिखाया Equation का, x plus y and equal to ten. दूसरा आप देख पा रहे हैं two x minus one equals to five. एक में मैंने दो variables लिया हुआ है और दूसरे में आप देखिए केवल एक ही variable है। तो अब आइए हम बात करते हैं linear equation in one variable, यानी अब linear equation one variable में कैसे बनेगी या किस टाइप की होगी उसको समझते हैं with the help of examples. So look here, I am writing an equation two t minus one equals to five. यहाँ पर देखिए variable क्या है, टी है, ओनली वन variable, बाकी सारे कांस्टेंट हैं। Second example three x plus four equals to ten. In this example variable is x. Now third example two by three y plus one by three y equals to 3. So students, all examples are linear equation in one variable. सभी में केवल एक ही variable है, because जो variables हैं उनकी जो power है वो एक है, एक से ज़्यादा नहीं है। तो मैंने यहाँ पर लिखा है, आप देखिए ध्यान से, in all only one variable.
सभी में आप देखिए केवल एक variable है। फर्स्ट में variable t है, सेकंड में variable x है, थर्ड में variable y है। In all only one variable is present. अगर एक से ज़्यादा हो जाते तब वो हम वन variable नहीं कह सकते। तो ये हो गया first point. Second point, the power otherwise the degree. मैंने आपको पीछे भी बताया कि जब आप बड़ी क्लास में जाएंगे तब आपको इस पावर को डिग्री कहा जाएगा। The power of variable is only one. तो LINEAR EQUATION क्या होगी? LINEAR EQUATION वही होगी जिसकी पावर या variable, जिसमें variable की पावर एक होगी। तो ये हो गया हमारा LINEAR EQUATION. तो बहुत ही आसान टॉपिक हैं, बहुत सिंपल हैं। हमने सबसे पहले Algebraic expression देखा, फिर Equation की बात की, फिर हमने LINEAR EQUATION की बात की, फिर LINEAR EQUATION in one variable आपको बताया। अब आइए चलते हैं अपने एक्सरसाइज की तरफ। इस एक्सरसाइज में हमें simple cross multiplication, transpose rule and addition and subtraction and simple basic calculation, LCM लेना, अगर ये सारे कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हैं तो आप बहुत आसानी से क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाएंगे। यहाँ पर हम लोग केवल question number 1 to 6 solve करेंगे इस पार्ट में, क्योंकि अगर सारे क्वेश्चंस यहाँ पर सॉल्व किए जाते एक्सरसाइज के 12, then the video will be too much long, और इतना लंबा वीडियो कोई भी बच्चा देखना पसंद नहीं करता है, बोरिंग फील करता है। इसलिए मैंने केवल यहाँ पर 1 से लेके 6 तक के सभी क्वेश्चंस का सोल्यूशन आपको बताने की कोशिश की है। तो आइए समझते हैं, हम लोग सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर 1। तो आ गया हमारा question number 1, x minus two equals to seven. देखिए ऐसे क्वेश्चंस में स्टूडेंट्स हमेशा याद रखिए, क्वेश्चन क्या कह रहा है, सॉल्व द फॉलोइंग इक्वेशंस। इसका मतलब है आप इसे सॉल्व करेंगे और variable x की वैल्यू पता करेंगे कि x की वैल्यू क्या है। अब मैंने आपको पीछे बताया LHS यानी लेफ्ट हैंड साइड की तरफ जो लिखा होता है उसे LHS कहते हैं, और इक्वल टू के दूसरी तरफ यानी राइट हैंड की तरफ जो होता है उसे RHS कहते हैं। दोनों की वैल्यू बराबर होती है, that's why equality sign are used. तो हम x की ऐसी कौन सी वैल्यू सब्सटीट्यूट करें कि LHS equals to RHS हो जाए। RHS में देखिए 7 है, तो LHS में अगर हम x की वैल्यू 9 सब्सटीट्यूट कर दें तो हमारा दोनों साइड बैलेंस हो जाएगा।
सिमिलरली इक्वेशंस हमारी सॉल्व हो जाएगी। तो अब उसको हम सॉल्व करते हैं। देखिए x minus two equals to seven. अब इसको हम क्लास सिक्स के मेथड से पहले करते हैं। ऐड टू, because देखिए माइनस टू है इसलिए ऐड कर रहे हैं, क्योंकि माइनस टू और प्लस टू ज़ीरो हो जाएगा। So add plus two on both side, हमने दोनों तरफ प्लस टू कर दिया तो हमें क्या मिल जाएगा, इस तरफ x की साइड में यानी एल एच एस की साइड में आप टू एंड टू कैंसिल कर लेंगे because एक प्लस है एक माइनस है। So x equal to nine आपका आंसर आ जाएगा। अब इसको हम दूसरे मेथड से भी आपको बताएंगे अभी। तो देखिए मैंने यहाँ लिखा है add two on both side. Actually हमें केवल variable की तरफ ओनली we want variable, कोई भी नंबर नहीं होना चाहिए। अब माइनस है तो वो ज़ीरो कैसे बनेगा जब आप उसको प्लस टू करेंगे। So we are getting here the answer x equals to nine. ये आ गया हमारा आंसर। अब आइए इसी को हम दूसरे मेथड से कर सकते हैं। Directly within two steps you will get the answer by using the transpose rule. देखिए x minus two equals to seven, ये माइनस टू दूसरी तरफ जाएगा तो इसको एक पनिशमेंट मिलेगी। ये अपना घर छोड़कर दूसरी तरफ जा रहे हैं तो ये माइनस हैं तो ये प्लस बन जाएंगे। ये ट्रांसपोज रूल होता है, अगर प्लस हैं तो माइनस बन जाएंगे। So x equal to nine, same answer. Both methods are correct, you can opt any one, जो आपको आसान लगे आप उसे चूज कर सकते हैं। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर वन। अब हम लोग चलेंगे क्वेश्चन नंबर टू पर। तो आइए हम लोग सॉल्व करते हैं question number two. Second and first both are similar. पहले में केवल माइनस टू था, यहाँ पर प्लस थ्री है। देखिए y plus three equals to ten. Again हम फर्स्ट मेथड से भी कर सकते हैं जो पिछले क्वेश्चन नंबर वन में बताया आपको। यहाँ पे प्लस थ्री है सो we can subtract, लेकिन वो क्लास सिक्स का मेथड था। Now in class seven we have to learn transpose rule, focus on transpose, यानी एक तरफ केवल variable रहेगा, दूसरी तरफ हम नंबर्स को ट्रांसपोज कर देंगे यानी ट्रांसफ़र करेंगे। तो देखिए प्लस थ्री था, जब ये दूसरी तरफ जाएंगे तो इन्हें पनिशमेंट मिलेगी, माइनस थ्री हो जाएंगे। So y equals to ten minus three, so answer is y equals to seven. तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर टू। आप चाहें तो इसको वेरीफाई भी कर सकते हैं, जहाँ पर y है वहाँ सेवन रख दीजिए तो दोनों साइड बैलेंस हो जाएगी। Seven plus three ten equals to ten. So our answer is correct.
अब हम सॉल्व करेंगे question number 3। Question number 3 is 6 equals to z plus 2. Now students see, with the z 2 is additional, we have to remove this 2. हमें इस 2 को हटाना है, तो हम क्या करेंगे, 2 को ट्रांसपोज करेंगे 6 की तरफ। So again punishment for 2, 6 minus 2 equals to z. भाई 2 उस तरफ प्लस था, इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा। सो 4 इक्वल्स टू z, यानी z की वैल्यू हो जाएगी 4। इसका मतलब ये भी हुआ कि अगर आप z की जगह पर 4 रखेंगे then LHS equals to RHS हो जाएगा। सो स्टूडेंट्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। अब आइए चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ। Question number 4, three by seven plus x equals to seventeen by seven. अब यहाँ पे फ्रैक्शन आ गया है, कुछ आपको एलसीएम की भी ज़रूरत पड़ सकती है, एलसीएम लेने की भी, तो उसका भी कॉन्सेप्ट आपको मालूम होना चाहिए। Three by seven plus x equal to seventeen upon seven. देखिए variable doesn't want to leave with number, जो variable होता है वो नंबर के साथ रहना नहीं चाहता, तभी वो सॉल्व हो पाएगा। तो अगेन थ्री बाई सेवन को हम दूसरी तरफ ट्रांसफ़र कर देंगे या दोनों तरफ सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, थ्री बाई सेवन। अब seventeen by seven minus three by seven. Now देखिए आप डिनोमिनेटर्स हमारे सेम हैं, डिनोमिनेटर सेम है तो फ्रैक्शन का रूल है, सेम एलसीएम आ जाएगा, या डायरेक्ट आप सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं सेवनटीन माइनस थ्री। तो मैंने यहाँ पर आपको एलसीएम दिखाया है कि एलसीएम सेम आ जाएगा seven, so seventeen minus three. Now solve it, you will get correct answer. So here x equal to 17 minus 3 upon 7. तो 17 minus 3 क्या हो जाएगा, 14 divided by 7. Now reduce कर दीजिए इसको, 7 1 जा 7, 7 2 जा 14. So x equal to 2 is our answer. So I hope you are enjoying and, uh, you are learning in a very good and simple or easiest way. So students, like, share and subscribe our YouTube channel EDU TERRA. आइए question number 5.
वेरी सिंपल, यहाँ पर कोई भी प्लस या माइनस का साइन नहीं है। Simply six x equals to twelve. तो ऐसे सोचिए x की हम ऐसी कौन सी वैल्यू सब्सटीट्यूट करें जिसमें सिक्स का मल्टीप्लाई करें तो ट्वेल्व आ जाए। It means अगर आप टू से मल्टीप्लाई कर दें तो आपका आंसर आ जाएगा। तो देखिए x का, x की वैल्यू टू आनी चाहिए। Divide by six on both side. अब ये क्लास सिक्स का मेथड आपको बता रहे हैं, पहले दोनों तरफ हम लोग सिक्स से डिवाइड कर देंगे। So six x upon six equal to twelve upon six. Six one जा सिक्स कैंसिल हो गया, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व। देखिए x इक्वल्स टू टू हमारा आंसर आ गया है। अब आइए हम लोग दूसरे मेथड से करते हैं। यहाँ हम क्या करेंगे, देखिए सिक्स एक्स का मतलब है सिक्स इंटू एक्स, बीच में हमारा मल्टीप्लिकेशन साइन है। So six x equals to twelve है। हम जब इस सिक्स को दूसरी तरफ भेजेंगे तो जो मल्टीप्लाई होता है वो नेक्स्ट साइड में जाके डिवीजन बन जाता है, यानी डिवाइड करता है। सो ट्वेल्व अपॉन सिक्स, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा twelve. Now the value is same two, it is our answer. So question five भी हमने कर लिया है। अब हम बहुत जल्दी पहुंचने वाले हैं अपने इस पार्ट के आखिरी क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। और जो भी पार्ट या जो भी क्वेश्चंस बच जाएंगे हम आपको इसके 2.1 के दूसरे पार्ट में बहुत ही जल्दी आपको इसका सोल्यूशन लेकर आएंगे, जहां हम आपको बताएंगे क्वेश्चन नंबर सेवन से लेके क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व तक। तो इंतज़ार करिए इसके लिए। आइए सिक्स सॉल्व कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर हमें क्रॉस मल्टीप्लाई सीखना है। T upon five equals to ten. तो पहले हम पुराना मेथड देखेंगे, मल्टीप्लाई बाई फाइव। भाई हमें t से नीचे डिनोमिनेटर में फाइव है उसे रिमूव करना है। So when we will multiply on both side by five, तो वो फाइव से फाइव कट जाएगा और रिमूव हो जाएगा। So t by five into five equals to ten into five. Solve it. five and five cancel, so t equals to fifty and it is our answer. अब इसको हम लोग सेकंड मेथड से करेंगे, directly by cross multiplication. T by five equals to ten. So ten के नीचे कुछ नहीं है तो हम वहाँ डिनोमिनेटर वन बना लेंगे। देन क्रॉस मल्टीप्लाई का मतलब होता है t into one equals to five into ten. देखिए मैंने लिख भी दिया है cross multiply. So t equals to five into ten. Now again your answer is fifty.
तो मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा और आपको बहुत अच्छी तरीके से सारे क्वेश्चंस समझ में आ गए होंगे। क्वेश्चन नंबर वन टू सिक्स सभी का सॉल्यूशन आपको बता दिया है। तो मिलते हैं इसके अगले पार्ट में, तब तक के लिए बाय बाय।